नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं राष्ट्रपति से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो बार बार अभी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, उन सभी को मैंने इस वीडियो में कवर किया है। बस आपको ध्यान से आपको देखना, ईजिली आपको याद हो जाएगा, क्योंकि ये हमेशा जो है आप लोगों से जुड़ा हुआ है, समाज से जुड़ा हुआ है, देश से जुड़ा हुआ है, तो आपको आसानी से याद हो जाएगी। तो आप लोग जो क्या करना है, आप लोगों को ध्यान से इस वीडियो को देखना है और वीडियो को शेयर कर देना है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला है, भारत की कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? तो भारत की जो कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है वो होता है राष्ट्रपति, ठीक है। ये राष्ट्रपति से संबंधित प्रश्न है फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। अगला है फ्रेंड्स कि भारत के राष्ट्रपति की तुलना किस देश के सम्राट से की जाती है? तो बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा ब्रिटेन के सम्राट से। जैसा कि आप लोग जानते हैं फ्रेंड्स, ब्रिटेन में जो है राष्ट्रपति नहीं होता, वहाँ पे सम्राट राजा होते हैं, तो वहाँ के राजा से जो है राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति की तुलना की जाती है, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स है, राष्ट्रपति में सम, समस्त कार्यपालिका की शक्तियाँ किसमें निहित होती है? तो ये जो है राष्ट्रपति में निहित होती है, ठीक है। राष्ट्रपति पद्धति में जो है समस्त कार्यपालिका की शक्तियाँ किसमें निहित होती है? तो राष्ट्रपति में निहित होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है, भारतीय संविधान के अनुसार भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो भारत का जो प्रथम नागरिक होता है फ्रेंड्स वो होता है राष्ट्रपति महोदय, ठीक है। अभी आप लोग आप लोगों को बताना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, अभी वर्तमान में भारतीय भारत के जो है राष्ट्रपति कौन है, ठीक है फ्रेंड्स, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए फ्रेंड्स, भारत की तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो इसका राइट भी आंसर होगा कौन? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति ही तीनों सेनाओं के जो है सर्वोच्च सेनापति होते हैं, थल हो, जल हो या वायु सेना हो, तीनों के सेनापति कौन होते हैं? राष्ट्रपति जी होते हैं। बिल्कुल अच्छे। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम उम्र कितनी होती है? तो 35 वर्ष होती है, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम उम्र कितनी होती है? 35 वर्ष। अब प्रधानमंत्री के लिए कितनी उम्र होती है फ्रेंड्स? 25 वर्ष, याद रखिएगा इसे, ठीक है। प्रधानमंत्री के लिए जो है 25 वर्ष, राष्ट्रपति के लिए 35 वर्ष, और किसी भी राज्यसभा का जो अगर सदस्य बनना है फ्रेंड्स, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आपका जो है न्यूनतम उम्र कितना होना चाहिए? 30 वर्ष, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है, राष्ट्रपति का चुनाव किस पद्धति द्वारा होता है? तो राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है फ्रेंड्स, समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय प्रणाली द्वारा जो है राष्ट्रपति का चुनाव होता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है फ्रेंड्स, इग्नोर मत कीजिए, ध्यान से पढ़िए और धीरे धीरे पढ़ते चलिए। अगला है फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कौन संचालित करता है? तो भारत के राष्ट्रपति का जो चुनाव संचालित कौन करता है? निर्वाचन आयोग, ठीक है।
अगला देखिए फ्रेंड्स है, राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी मामले कहाँ भेजे जाते हैं? तो राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी मामले जो है फ्रेंड्स वो उच्चतम न्यायालय में भेजे जाते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? तो ये होता है पाँच वर्ष के लिए, ठीक है। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है फ्रेंड्स राष्ट्रपति राष्ट्रपति को उनके पद से कैसे हटाया जा सकता है? तो राष्ट्रपति को जो है हटाने के लिए सबसे पहले संसद द्वारा जो है महाभियोग चलाया जाता है फ्रेंड्स, तभी आप राष्ट्रपति को हटा सकते हैं। और राष्ट्रपति को जो है हटाने से पहले राष्ट्रपति को आपको चौदह दिन पहले जो है लेटर देना होता है, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। ये भी पूछा जाता है कितने दिन पहले, तो फोर्टीन डेज, ठीक है, चौदह दिन। अगला देखिए फ्रेंड्स है, राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जाता है? तो संविधान का अतिक्रमण करने पर। अब इसका मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स, राष्ट्रपति पर महाभियोग तभी लगाया जाएगा जब वो संविधान के किसी आ, किसी भी चीज़ का जो है उल्लंघन कर दे, वो संविधान का उल्लंघन कर दे तो राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जा सकता है, ठीक है, समझ गए होंगे फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन का आंसर देखिए फ्रेंड्स, अगला है राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जाता है? तो किस आधार पर से लगाया जाता है? तो अमेरिका के आधार पर से लगाया जाता है, क्योंकि अमेरिका से ही लिया गया है राष्ट्रपति का, ठीक है। राष्ट्रपति का जो पद लिया गया है फ्रेंड्स अमेरिका देश से लिया गया है। मैं आपको इस वीडियो के बाद जो है कराऊंगा विदेशी स्रोत, भारतीय संविधान में जो विदेशी स्रोत लिए गए हैं, आपातकाल संबंधी, राष्ट्रपति संबंधी, प्रधानमंत्री संबंधी, संविधान संशोधन संबंधी, वो सभी क्वेश्चन जो है इस वीडियो के बाद आने वाला है। तो इस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो इसका राइट आंसर होगा मुख्य न्यायाधीश। भारत का जो मुख्य न्यायाधीश है वो दिलाते हैं, ठीक है। इसे बिल्कुल याद रखिएगा, ये पूछा जाता है फ्रेंड्स, इसलिए जो भी पूछा जाता है अभी अभी जो पूछा जा रहा है मैं वही क्वेश्चंस करा रहा हूँ। अगला है फ्रेंड्स, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण कराता है? तो वो करता है किस अनुच्छेद के तहत? 360 के, सॉरी अनुच्छेद 60 के तहत जो है राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश के समक्ष जो है शपथ ग्रहण करता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, राष्ट्रपति अपना पद त्याग पत्र किसे सौंपता है? तो ये जो है उपराष्ट्रपति को सौंपता है, याद रखिएगा, बिल्कुल ये पूछा जाएगा फ्रेंड्स, ध्यान से देखिएगा। राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? उपराष्ट्रपति को। अगर यही उल्टा प्रश्न होता है फ्रेंड्स कि उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति किसको अपना त्याग पत्र देंगे, तो ये जो है राष्ट्रपति को त्याग पत्र देंगे। दोनों उल्टा होता है, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र देंगे और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र सौंपेंगे, ठीक है। चलिए उम्मीद आपको समझ में आई होगी। अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है राष्ट्रपति के त्याग पत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसे देता है? तो लोकसभा अध्यक्ष को देता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, भारत के कौन से राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए थे? तो कौन से थे? नीलम संजीव रेड्डी जो है भारत के जो राष्ट्रपति चुने गए थे वो भी निर्विरोध चुने गए थे, ठीक है, नीलम संजीव रेड्डी।
अगला देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति किस राज्य के थे? तो बिहार से थे। वो कौन थे? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे वो कौन थे? और वो थे बिहार से, इतना जरूर आप लोगों को मालूम होना चाहिए। अगला फ्रेंड्स, भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल खत्म होने से पहले हुई थी? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन की हुई थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है, भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? तो उपराष्ट्रपति की भारत की नियुक्ति, सॉरी उपराष्ट्रपति की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति नहीं करता है, ठीक है, वो संसद द्वारा जो है चुना जाता है। अगला है फ्रेंड्स, वित्त बिल, वित्त बिल के लिए किसकी स्वीकृति आवश्यक है? तो राष्ट्रपति की स्वीकृति आवश्यक है, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स है क्वेश्चंस, लोकसभा व राज्यसभा में राष्ट्रपति कुल कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो इसका राइट आंसर चौदह। अब मैं आपको जानकारी देता हूं फ्रेंड्स, चौदह तो ये कुल हुआ, लेकिन आपसे पूछा जाएगा कि राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्य मनोनीत करते हैं? तो बारह सदस्य, याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। लोकसभा से दो, ठीक है, राज्यसभा से बारह चुने जाते हैं, लोकसभा से दो, तो दो, दोनों को मिलाकर के चौदह कुल हो गया, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रपति को कौन सलाह देता है? तो संघीय मंत्री परिषद देता है राष्ट्रपति को सलाह। ऐसे तो आपको पता ही होगा प्रधानमंत्री देते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है कौन सा व्यक्ति कार्यवाहक राष्ट्रपति तथा उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रहा है? वो है एम हिदायतुल्ला, ठीक है, एम हिदायतुल्ला जो है राष्ट्रपति के साथ साथ उच्चतम न्यायालय का जो है मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके हैं। अगला है फ्रेंड्स, किस विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए नहीं लौटाता है? कौन? वो है धन विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए नहीं लौटाता है। अगला है फ्रेंड्स, युद्ध अथवा बाहरी आक्रमण की स्थिति में, ठीक है, शायद ये जो है मैं ये क्वेश्चंस कर गया है फ्रेंड्स, ठीक है, मैं इसको पूरा कर देता हूँ अपने मन से। युद्ध अथवा बाहरी आक्रमण की स्थिति में कौन जो है आपातकाल की घोषणा कर सकता है? तो वह है फ्रेंड्स राष्ट्रपति, याद रखिएगा, ठीक है, आपातकाल की घोषणा कर सकता है राष्ट्रपति जो है, राष्ट्रपति जो है अपना कर सकता है, ठीक है। चलिए राष्ट्रपति शासन लागू कर सकता है कौन? राष्ट्रपति, याद रखिएगा। अगला है फ्रेंड्स, किसी व्यक्ति को दोषी पाए जाने पर कौन उसे क्षमादान दे सकता है? तो राष्ट्रपति को वो अधिकार है फ्रेंड्स, अगर किसी को फांसी भी की सजा भी हो गई है तो राष्ट्रपति उसको माफ कर सकता है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रपति ने किस मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया था? तो भारतीय डाकघर अधिनियम में, ठीक है। चलिए अगला है फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कार्यभार कौन ग्रहण करेगा? तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो है कार्यभार जो है ग्रहण करेगा। कब? जब राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति अनुपस्थित हो, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? तो विधायी अधिकार जो है ये आता है, विधायी अधिकार के अंतर्गत अध्यादेश जारी करने का अधिकार आता है राष्ट्रपति का, ठीक है।
चलिए बिल्कुल अच्छा देखिए फ्रेंड्स, अगला देखिए, भारत का राष्ट्रपति किसके द्वारा चुना जाता है? तो भारत का राष्ट्रपति जो है सांसदों द्वारा और विधानसभा सदस्यों द्वारा चुना जाता है। ठीक है, आप लोग जानते होंगे संसद में दो दो भाग होते हैं, एक होते हैं लोकसभा, एक होता है राज्यसभा और दूसरा है तीसरा है विधानसभा सदस्य। ये तीनों मिलकर के राष्ट्रपति का जो है राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं, चुनते हैं। अगला है फ्रेंड्स, श्रीमती प्रतिभा देवी पाटिल भारतीय गणतंत्र में कौन सी राष्ट्रपति बनी थी? कौन कितने नंबर की थी? बारहवीं, बारहवें नंबर की थी। ठीक है, चलिए अगला बताइएगा फ्रेंड्स, अगला है कौन से राष्ट्रपति दो बार राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो कौन से राष्ट्रपति? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। जैसा कि आप लोगों से मैंने ऊपर में पूछा था, उसमें ऊपर में क्या प्रश्न था कि पहली जो भारत स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे, वो कहाँ के थे? तो बिहार के थे। कौन थे? तो यही थे राजेंद्र प्रसाद, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है किसी भौतिक सॉरी किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसे है? राष्ट्रपति को है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है भारत का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव कैसे हुआ? संविधान सभा द्वारा हुआ था। ठीक है, अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है भारत का राष्ट्रपति राज्यपाल में कितने सदस्य मनोनीत कर सकते हैं? बारह। मैंने आपको ऊपर में ही पहले बता दिया है कि राज्यसभा में जो बारह करेंगे और लोकसभा में दो, इसको जरूर याद रखिए, ये पूछा जाता है। अगला है फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रपति का वेतन कितना है? तो ये जो है फ्रेंड्स अभी जो है बढ़ गया है, अभी पाँच लाख हो गया है। ठीक है, याद रखिएगा पाँच लाख हो गया अभी वेतन। ठीक है, पाँच लाख हो गया है, इसे याद रखिएगा। ठीक है, ये पुराना वाला है तो इसे ये नहीं होगा, ये पुराना है, अभी जो है पाँच लाख दिया जाता है। ठीक है, अगला है फ्रेंड्स, किसी राज्य में किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन किसने समय सॉरी किसने हाँ सॉरी कितने समय के लिए रह सकता है? तो तीन वर्ष तक के लिए रह सकता है। अगला है फ्रेंड्स, राज्य में राष्ट्रपति शासन की घोषणा कौन करता है? बिल्कुल राष्ट्रपति करेगा। अगला है फ्रेंड्स, भारतीय संविधान के अनुसार भारत का राष्ट्रपति राज्य का क्या होता है? तो राज्य का जो है संवैधानिक अध्यक्ष होता है। ठीक है, अगला है फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है? तो अप्रत्यक्ष रूप से होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है राष्ट्रपति चुनाव के लिए प्रस्तावक एवं अनुमोदकों की संख्या कितनी होती है? तो पचास पचास होती है। ठीक है, अगला देखिए फ्रेंड्स, भारत में किसके चुनाव में अनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? तो राष्ट्रपति चुनाव में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है राष्ट्रपति पद रिक्त होने पर कितने समय में भरना आवश्यक है? तो छह माह के लिए ये भी पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसे मत छोड़िएगा, पूरा एक बार और वीडियो देख लीजिएगा फ्रेंड्स। ठीक है, अगला है फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक किसी राज्य में अपने पद पर कौन रह सकता है? राज्यपाल। बिल्कुल राज्यपाल जो है राष्ट्रपति की मर्जी के अनुसार चलता है फ्रेंड्स, वह अपने मर्जी के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति करता है और उसे हटा भी सकता है। अगला देखिए फ्रेंड्स है, अगला क्या है, राष्ट्रपति किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है? तो संघ सूची के, संघ सूची और समवर्ती सूची पर जो है अध्यादेश जारी कर सकता है। चलिए ये रहा आज के दिन का जो है इस वीडियो का जो है लास्ट क्वेश्चन। जब किसी विधेयक को संसद में प्रस्तुत किया जाता है तो किसकी अनुमति के बाद वह अधिनियम बन जाता है? तो राष्ट्रपति की अनुमति के बाद जो है अधिनियम बन जाता है। तो फ्रेंड्स आपको ये अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर ईमानदारी से कर दीजिएगा। अगर आप अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि देखिए मैं आप लोगों के लिए हमेशा इंपॉर्टेंट वीडियो लाते रहता हूँ जो एग्जाम में पूछे जा रहे होते हैं और पूछे जाते हैं जो। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप मेरे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लीजिए। चलिए मिलते हैं इसी तरह का इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आएंगे फिर से, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।